हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम sentence connectors को डिस्कस करेंगे और sentence connectors इस समय सभी Banking Exams में, ibps clerk में और ibps po में और दूसरे सभी Banking Exams में पूछे जाते हैं। ये करंट ट्रेंड है, तो इन क्वेश्चंस को हम समझते हैं। इस वीडियो क्लास में मैंने कुछ बेसिक सेंटेंस कनेक्टर के एग्जाम्पल्स लिए हैं और बाद में दूसरे वीडियो क्लासेस में हम कुछ एडवांस sentence connectors को भी समझेंगे जो कि मेंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए देखते हैं इन सेंटेंस कनेक्टर को। देखिए, ये है सेंटेंस कनेक्टर। अब यहाँ पर देखिए आपको करना क्या है। यहाँ पर ये दो सेंटेंस दिए हैं, एक सेंटेंस ये दिया है और एक सेंटेंस ये दिया है। इन दोनों सेंटेंसेस को कनेक्ट करके आपको एक सेंटेंस बनाना है और वो सेंटेंस मीनिंगफुल होना चाहिए। सेंटेंस कनेक्टर के रूप में आप इन चारों वर्ड्स में से कोई सा भी एक वर्ड यूज कर सकते हैं। अब जैसे यहां पर आप पढ़िए, complaint of additional work getting dumped on them. इस सेंटेंस का मतलब क्या है? जैसे कंप्लेंट ऑफ, कंप्लेंट ऑफ यहां पर लिखा है, तो कंप्लेंट ऑफ क्या है? कंप्लेंट ऑफ एक्चुअली यहां पर एक वर्ब है और इस वर्ब से पहले यहां पर सब्जेक्ट का होना जरूरी है। जैसे, जैसे मैं बोल सकता हूं कि he complained of, she complained of, they complained of, ठीक है, Ram and Shyam complained of, मतलब राम और श्याम ने कंप्लेंट किया, किसी बारे में कंप्लेंट किया। तो यहां पर एक सब्जेक्ट मिसिंग है, यहां पर जो सब्जेक्ट वर्ड है वो मिसिंग है और वो आपको लगाना है। वो आप लगा देंगे तो ये पूरा सेंटेंस एक सेंटेंस बन जाएगा। दो सेंटेंसेस को आप, अ, कॉमा से या सेमी कोलोन से आप जोड़ सकते हैं। जैसे यहां पर एक सेमी कोलोन लगा हुआ है, तो सेमी कोलोन का मतलब ये होता है कि ये दोनों सेंटेंस जो हैं ये क्लोजली रिलेटेड हैं, क्लोजली कनेक्टेड हैं, लेकिन यहां पर एक वर्ड जो है वो मिसिंग है, ठीक है। तो वो वर्ड क्या होगा वो अभी मैं बताता हूं आपको। Complaint of additional work getting dumped on them, मतलब यहां पर बात हो रही है कुछ लोगों की, कंपनी के कुछ लोगों की जिनके ऊपर एडिशनल वर्क डाला जा रहा है। Complaint of additional work getting dumped on them, उनके ऊपर कुछ एक्स्ट्रा वर्ड का लोड डाला जा रहा है। अब देखिए यहां पर लिखा है still more narrated about long work hours and post 5 PM, मतलब कुछ लोगों ने कंप्लेंट की है कि, कि उनके ऊपर कुछ एक्स्ट्रा वर्क, कुछ एडिशनल वर्क का प्रेशर डाला जा रहा है और उसके बाद, उसके बाद कुछ और लोगों ने नरेट किया है कि लॉन्ग वर्किंग आवर्स में उनसे काम करवाया जा रहा है और पोस्ट 5 पीएम मतलब 5 पीएम के बाद भी उनको रुकने के लिए बोला जा रहा है। तो यहां पर बात किसकी हो रही है? यहां पर बात हो रही है एम्प्लॉइज की, ठीक है। एम्प्लॉय जो है वो क्या है, वो काउंटेबल है, तो इसलिए लिटिल नहीं आएगा यहां पर और फ्यू आएगा। लेकिन फ्यू में भी क्या आएगा, फ्यू में भी आएगा ए फ्यू, क्योंकि फ्यू जो होता है वो नेगेटिव वर्ड होता है जिसका मतलब है ना के बराबर, ठीक है। लिटिल इसलिए नहीं आएगा क्योंकि एम्प्लॉय जो है वो काउंटेबल होते हैं। फ्यू इसलिए नहीं आएगा क्योंकि फ्यू का मतलब है ना के बराबर। यदि आप ना के बराबर लगाएंगे तो फिर तो ये सेंटेंस का लॉजिक ही खत्म हो जाएगा, क्योंकि कुछ लोग इसमें कंप्लेन कर रहे हैं तो कुछ लोग तो आपको चाहिए ना।
तो इसलिए कुछ लोग मतलब काउंटेबल लोग आपको चाहिए, इसलिए फ्यू नहीं आएगा। फ्यू का मतलब होता है ना के बराबर, ए फ्यू का मतलब होता है कुछ लोग, ठीक है, और दा का मतलब होता है सारे के सारे। तो सारे के सारे का तो सेंस नहीं आ रहा है यहां पर। हम बोल रहे हैं कि कुछ लोग एडिशनल वर्क की कंप्लेंट कर रहे हैं और कुछ लोग पांच पीएम के बाद रुकने की कंप्लेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो दा फ्यू का मतलब तो होता है कि सारे के सारे लोग, तो सारे के सारे लोग का यहां पर सेंस नहीं निकल रहा है। फ्यू का मतलब होता है ना के बराबर, ठीक है। लिटिल जो होता है वो अनकाउंटेबल के लिए होता है, ए लिटिल अनकाउंटेबल के लिए होता है। तो सारे सारे इनको हमने ऑप्शंस को एग्जामिन किया और उसके बाद इसका सही आंसर क्या निकला, ए फ्यू, क्योंकि फ्यू जो होता है वो ए फ्यू जो होता है वो काउंटेबल भी होता है और उसका मतलब होता है कि कुछ लोग, कुछ चार छह दस बीस लोग, उस उनको हम बोलते हैं ए फ्यू। फ्यू का मतलब होगा ना के बराबर, तो इसलिए ए फ्यू यहां पर सही आंसर आपका होगा। और ए फ्यू इसमें यहां पर लगेगा, यहां पर ए फ्यू कंप्लेंट ऑफ, मतलब कंप्लेंट ऑफ से पहले आपको एक सब्जेक्ट वर्ड चाहिए और ए फ्यू यहां पर एक सब्जेक्ट वर्ड की तरह काम करेगा, ठीक है। A few complaint of additional work getting dumped on them, और उसके बाद लिखेंगे हम still more narrated about long work hours and post 5 PM। देखिए ये दोनों सेंटेंसेस को यदि आप ध्यान से देखें तो दोनों सेंटेंस में एक ही बात हो रही है। दोनों सेंटेंस में एक कुछ एम्प्लॉइज हैं जो कि शिकायत कर रहे हैं, तो दोनों दोनों जो सेंटेंस हैं ये क्लोजली रिलेटेड सेंटेंस हैं, इसलिए इन सेंटेंसेस को यहां पर ये सेमी कॉलन से जोड़ा गया है। लेकिन सेमी कॉलन से जोड़ने के बाद भी यहां पर ये सेंटेंस इनकम्प्लीट था क्योंकि इसमें ए फ्यू लगाना जरूरी था। इसमें केवल वर्ब लगी हुई है लेकिन इसका सब्जेक्ट जो था वो मिसिंग था यहां पर, तो इसलिए आप जब आप सब्जेक्ट लगा देंगे तो ये सेंटेंस कंप्लीट हो जाएगा। sentence connector के जो सेंटेंस है वो कई तरीके से आते हैं, अलग अलग ट्विस्ट करके अलग अलग तरीके से दिए जाते हैं। तो यहां पर मैं दो तरीके के सेंटेंस आपको बताऊंगा। तो एक तो ये सेंटेंस मैंने बताया आपको और I hope आपको ये समझ में आया होगा। चलिए दूसरा सेंटेंस देखते हैं। देखिए ये सेकंड सेंटेंस है, initiative set in motion a series of development toward dialogue, ठीक है, despite the still fresh wounds of 1999 Kargil conflict. इसमें हम क्या बात कर रहे हैं, देखिए आप सभी को पता होगा कि कारगिल वॉर हुआ था 1999 में इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, और इन दोनों के संबंधों में काफी काफी कड़वाहट आ गई थी उनकी वजह से। तो उसी के रिगार्डिंग ये दोनों सेंटेंस हैं। सबसे पहले आपको सेंटेंस को पढ़ते ही समझ में आ जाना चाहिए कि ये सेंटेंस का कॉन्टेक्स्ट क्या है, ये किस किस रिलेशन में, किस कॉन्टेक्स्ट में इस सेंटेंस को लिया गया है, कहां से इस सेंटेंस को लिया गया है, <coughs> ठीक है। तो यहां पर बात हो रही है कि initiative set in motion a series of development toward dialogue, ठीक है। डायलॉग का मतलब जो दो लोगों में जो बात होती है तो उसकी हम बात कर रहे हैं यहां पर। तो यहां पर हम ये बोल रहे हैं कि किसी पर्टिकुलर इनिशिएटिव ने, मतलब गवर्नमेंट ने कोई एक इनिशिएटिव लिया और उसकी वजह से series of development toward dialogue, मतलब सीधी बात करने का जो रास्ता है, दो पॉलिटिशियंस के बीच में बात करने का जो रास्ता है उसका वो खुल गया।
ठीक है, समझ में आया इस सेंटेंस का मतलब कि एक इनिशिएटिव लिया गया और उस इनिशिएटिव ने सेट इन मोशन का मतलब एक रास्ता बना दिया किस चीज के लिए कि एक, एक डायलॉग का रास्ता खुल गया दो, दो पार्टीज के बीच में, इंडिया पाकिस्तान के बीच में, उनके डिप्लोमेट्स के बीच में बातचीत का रास्ता खुल गया। डिस्पाइट, डिस्पाइट का मतलब इसके बावजूद, despite the still fresh wounds, मतलब अभी जो वुंड्स हैं, जो घाव हैं, 1999 कारगिल कॉन्फ्लिक्ट के जो घाव हैं वो स्टिल फ्रेश हैं, वो अभी भी फ्रेश हैं, उसके बावजूद भी उस इनिशिएटिव की वजह से दोनों के बीच में रास्ता, दोनों के बीच में वार्तालाप का रास्ता खुल गया। तो यहां पर हम बोल रहे हैं स्टिल फ्रेश, स्टिल फ्रेश, ठीक है, अभी भी वो चीज फ्रेश है, लेकिन उस इनिशिएटिव की वजह से वो रास्ता खुल गया। तो यहां पर यदि आप कॉमन सेंस लगाएं तो यहां पर इन, इनमें से क्या वर्ड आ सकता है? इनिशिएटिव सिंगुलर है और पास्ट, पास्ट सिंगुलर की हम बात कर रहे हैं यहां पर कि उस इनिशिएटिव की वजह से रास्ता खुल गया। हालांकि कॉन्फ्लिक्ट 1999 का जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ था उसके जो वुंड्स है वो अभी भी फ्रेश है, लेकिन उस, उस इनिशिएटिव की वजह से रास्ता खुल गया। तो यहां पर दिस हम नहीं बोलेंगे, यहां पर हम बोलेंगे दैट, क्योंकि हम पास्ट, अ, सिंगुलर की, पास्ट सब्जेक्ट की इसमें हम बात कर रहे हैं। इनिशिएटिव जो, जो लिया गया ये पास्ट में लिया गया, तो यहां पर आप दैट लगा सकते हैं कि that initiative, initiative से पहले आप लगा सकते हैं that initiative set in motion a series of development toward dialogue comma despite the still fresh wounds of the 1999 Kargil conflicts. ठीक है, इस तरीके से ये एक सेंटेंस बन जाएगा। तो अभी जैसे ये दो अलग-अलग सेंटेंस दिए हैं, कॉमे से दोनों को अलग किया गया है, लेकिन इस सेंटेंस को कनेक्ट करना जरूरी है। कोई एक वर्ड लगाना है, या तो यहां आप लगा सकते हैं। sentence connector का मतलब है कि वो वर्ड यहां पर भी शुरुआत में भी आ सकता है और यहां पर भी आ सकता है, दोनों सेंटेंसों के बीच में भी वो वर्ड आ सकता है और शुरुआत में भी आ सकता है। ठीक है, तो दैट यहां पर सही आंसर होगा। यदि कोई भी चीज आपको समझ में नहीं आ रही है तो आपको नर्वस होने की और पैनिक होने की जरूरत नहीं है। sentence connector के मैं काफ़ी वीडियो क्लासेस बेसिक से लेके एडवांस तक सारे, अ, वीडियो क्लासेस में बनाऊंगा और अपलोड करूंगा, तो आप चीज़ों को समझने की कोशिश करें। यदि 20-30% भी आपको समझ में आ रहा है तो इसका मतलब you are on the right track, आपको सारी चीज़ें सही समझ में आ जाएंगी, लेकिन थोड़ा सा टाइम लगेगा, इसलिए घबराने की जरूरत नहीं है, नर्वस होने की जरूरत नहीं है। पहले आप इन सारे सेंटेंसेस को अच्छे तरीके से समझिए, जितना भी समझ में आ रहा है उसके, उसके थ्रू आपको बाद में पूरा आपको समझ में आने लगेगा। अब देखिए यहां पर हम देखते हैं a dismal scenario can only get worse with higher population concentrations unless city government come into their own. अब यहां पर हम एक कॉमन सेंस लगा सकते हैं कि यहां पर ए लगा हुआ है, अब ए के साथ कौन सा वर्ड जुड़ सकता है? एज ऑफ ए हम नहीं बोलते, एज ऑफ ए नहीं होता, मच ए नहीं बोलते, मोर ए नहीं बोलते, सच ए बोलते हैं हम।
ठीक है, एज ए बोलते हैं लेकिन एज ए से इसका सेंस नहीं निकलेगा। देखिए यदि आप सच लगाएं यहां पर तो इसका सेंटेंस सही बन जाएगा, सच ए डिसमल सिनारियो, मतलब ऐसा dismal scenario can only get worse with higher population concentration. Scenario मतलब एक सीन होता है, डिसमल मतलब डिसअपॉइंटिंग। डिसमल हम यूज करते हैं जो चीज अच्छी नहीं है, जैसे डिसमल परफॉर्मेंस, डिसमल रिजल्ट्स, ठीक है। तो डिसमल एक नेगेटिव वर्ड है, तो यहां पर आप सच से इसको शुरू कर सकते हैं। Such a dismal scenario, such a dismal scenario can only get worse, मतलब ऐसा सिनारियो, ऐसा एक disappointing scenario can only get worse, मतलब और भी बेकार हो सकता है with higher population concentration unless city government come into their own. तो किस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं ये थोड़ा सा पता नहीं पड़ रहा है, ठीक है। इसमें शायद सिटी की जो पॉपुलेशन है उसके रिगार्डिंग इसमें बात हो रही है। तो यहां पर कॉमन सेंस यदि आप लगाएं तो इसमें सच ही आ सकता है, क्योंकि यहां पर बोला जा रहा है कि such a dismal scenario can only get worse, मतलब इस तरह का जो डिसमल सिनारियो है वो और भी बेकार हो सकता है हायर पॉपुलेशन कंसंट्रेशन वाली सिटीज में, ठीक है। इस सेंटेंस का ये मतलब निकल रहा है और इस सेंटेंस का सही आंसर होगा सच आ। तो थोड़ा सा आपको कॉमन सेंस और लॉजिक भी इस तरह के सेंटेंसेस में लगाना होता है। चलिए आगे का सेंटेंस देखते हैं। देखिए ये एक सेंटेंस है, young learners really engage with the tablets and computers. जो यंग जनरेशन है वो वास्तव में इंगेज होती है टैबलेट्स के साथ और कंप्यूटर्स के साथ, which makes learning a very interactive process. ये बिल्कुल सही है, ठीक है, जो लर्निंग को बहुत इंटरेक्टिव बना देता है। तो इसलिए काफ़ी सारे स्टूडेंट्स, काफ़ी सारे यंग लर्नर एंगेज होते हैं टैबलेट और कंप्यूटर के साथ। तो अब इसमें हम क्या लगा सकते हैं, ईच यंग लर्नर, ऐसे तो हम बोल नहीं सकते क्योंकि हमारे पास ईच हम लगाते हैं निश्चित संख्या के लिए, लेकिन हम यहाँ पर यंग लर्नर्स इन्हें इन्हें जनरल सेंस हम बात कर रहे हैं, कोई भी यंग लर्नर हो सकता है, तो ईच नहीं आएगा यहाँ पर, दो भी नहीं आएगा, एवरी वन के बाद ऑफ आता है, एवरी वन ऑफ देम, ठीक है, one of them, every one of them, तो एवरी वन नहीं आएगा, इवन आ सकता है, ऑल्दो नहीं आएगा क्योंकि ऑल्दो से हम कॉन्ट्रास्ट क्रिएट करते हैं, दो सेंटेंसेस में एक कॉन्ट्रास्ट हम बताते हैं कि, ठीक है, जैसे हम बोलते हैं कि जैसे हम बोल सकते हैं कि although he is poor he doesn't ask for help, हालांकि वो गरीब है लेकिन फिर भी वो किसी से हेल्प नहीं मांगता। यहां पर हम कॉन्टेस्ट बता रहे हैं, तो कॉन्ट्रास्ट के लिए हम ऑल्दो लगाते हैं, तो यहां पर कॉन्ट्रास्ट तो कोई है नहीं। यहां पर तो हम बोल रहे हैं young learners really engage with their tablet and computers, ठीक है। तो रियली एक कीवर्ड आ रहा है यहां पर, रियली के साथ हम नॉर्मली इवन वर्ड का यूज करते हैं, इवन यहां पर सही होगा, even young learner really engage, यहां तक कि यंग लर्नर्स भी वास्तव में इंगेज होते हैं टैबलेट और कंप्यूटर के साथ, जो कि लर्निंग को बहुत ही इंटरेक्टिव बना देता है। तो बाकी सारे सेंटेंसेस को, बाकी सारे कनेक्टर्स को यदि आप यहां पर लगाएंगे तो कोई मीनिंग नहीं निकलेगा, लेकिन इवन से इसका एक मीनिंग निकल रहा है।
तो इवन को आप यहाँ पर आप लगा के इस पूरे एक सेंटेंस को सेंटेंस को कनेक्ट कर सकते हैं और इवन इसमें आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, specially in their own language because it ensures a better understanding of subjects of the important themes are to ensure that students have ready access to the right learning material. देखिए यहाँ पर भी sentence connector लग सकता है और यहाँ पर भी लग सकता है, यहाँ पर यहाँ पर भी आप लगा सकते हैं। तो इसमें एक्चुअली देखते हैं लगा के क्या लगेगा। देखिए ईच को यदि यहाँ लगाएंगे तो लगेगा नहीं, each specially, someone specially, one specially. यहाँ पर एक सेंटेंस लगाना पड़ेगा आपको, यहाँ पर कनेक्टर लगाना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि ऑफ लगा है तो ऑफ के बाद ये सारे वर्ड जुड़ सकते हैं, each of, someone of, some of, one of, many of. लेकिन यहां पर लिखा है of the important themes are to ensure that students have ready access to the right learning material. मतलब कुछ थीम्स जो हैं, कुछ थीम्स जो हैं वो इंश्योर करती हैं कि स्टूडेंट्स के पास रेडी एक्सेस है राइट लर्निंग मटेरियल का, ठीक है, specially in this situation, specially in this particular situation. तो चूंकि यहां पर इंपॉर्टेंट एक कीवर्ड है, इंपॉर्टेंट का इंपॉर्टेंट दस अगर कोई चीज है तो दस में से दो ही चीजें इंपॉर्टेंट होंगी, यानी यहां आप सम वर्ड का यूज कर सकते हैं, ठीक है। Some of the important themes are to ensure, कुछ इंपॉर्टेंट थीम्स में से बहुत सारी इंपॉर्टेंट थीम्स हैं, लेकिन उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट थीम्स का जो पर्पज है वो ये है कि स्टूडेंट को रेडी एक्सेस मिले राइट लर्निंग मटेरियल के प्रति। तो हालांकि यहाँ पे मैनी भी आ सकता है, लेकिन मैनी से उतना सही सेंस नहीं बनेगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट वर्ड का मतलब है कि कुछ थीम्स, क्योंकि इंपॉर्टेंट जो है जैसे दस है, कोई भी चीज दस है तो उसमें से तीन या चार ही इंपॉर्टेंट होंगी। ये ये एक मैं एक लॉजिक लगा के आपको दे रहा हूं, तो इसलिए यहां पर सम कहना सही होगा। Some of the important themes are to ensure, इस तरीके से ये सेंटेंस बनेगा, ठीक है। तो यहां पर आप sentence connector आप लगा सकते हैं। Some of the important themes are to ensure that students have ready access to the right learning material. उसके बाद आप बोलेंगे, कॉमा लगा हुआ है, उसके आप बोलेंगे specially in their own language because it ensures a better understanding of subjects. तो सम यहां पर सही आपका आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, it has presence a deity is usually made of stone. Deity क्या है? डेटी का मतलब है कि जो देवी देवताएं जो होते हैं, जैसे डेटी हम बोलते हैं, जैसे जो जो देवी होती है उसकी मूर्ति होती है उसको हम बोलते हैं डेटी।
ठीक है, a deity is usually made of stone, ठीक है, डेटी को नॉर्मली स्टोन से बनाया जाता है। It has presence, यहाँ पर हम एक कॉन्ट्रास्ट बता रहे हैं, यहाँ पर हम ये बता रहे हैं कि हालांकि इसको पत्थर से बनाया जाता है, स्टोन से बनाया जाता है, लेकिन फिर भी उसमें प्रेजेंस है, फिर भी उसमें ऐसा लगता है कि, कि कोई व्यक्ति सामने बैठा है। जैसे कोई कोई मूर्ति जो होती है वो इतनी लाइवली होती है, जब उसको देख के लगता है कि मूर्ति अभी अभी बोलने लगेगी या सामने आ जाएगी, तो वही यहाँ पर हम बोल रहे हैं। तो यहाँ पर चूंकि हम कॉन्ट्रास्ट क्रिएट कर रहे हैं इसलिए दो से ये सेंटेंस बन जाएगा। A deity, though a deity is usually made of stone, it has presence. Though a deity is usually made of presence, हालांकि एक डेटी को स्टोन से बनाया जाता है, फिर भी, फिर भी का सेंस इससे कॉमा से आ जाएगा, फिर भी का सेंस इस कॉमा से आ जाएगा, और डेटी और दो को आप लगा देंगे यहां पर। Though a deity is usually made of stone, it has presence, ठीक है, तो इस तरीके से दो इसमें सही होगा क्योंकि कॉन्ट्रास्ट इसमें क्रिएट कर रहे हैं, इसलिए दो कहना यहां पर सही होगा। आगे देखते हैं, such conditions it is only those with big city network who have access to these better jobs and those who do not must of necessity go to smaller towns. ठीक है, तो कंडीशंस, सच कंडीशंस, सच कंडीशंस के साथ कौन सा वर्ड जुड़ सकता है? इस तरह की कंडीशंस में, such conditions it is only those, इस तरह की कंडीशंस में केवल वो लोग with big city network who have access to these better jobs and those who do not must go to smaller towns. इस तरह की कंडीशंस में, ठीक है, only those with big city networks who have access to these better jobs and those who do not, मतलब जो लोग बड़ी सिटी में रहते हैं इस तरह की कंडीशंस में और जिनको बेटर जॉब्स मिल सकती है उनको बड़ी सिटीज़ में रहना चाहिए, बाकी लोगों को छोटी सिटीज़ में जाना चाहिए। यहाँ पर हम ये बोल रहे हैं। तो सच कंडीशंस के साथ हम क्या वर्ड लगा सकते हैं? बिहाइंड सच कंडीशन क्या मतलब होगा इसका? हम यहाँ पर बोल रहे हैं कि इन कंडीशंस में, इन कंडीशंस में, ठीक है, इन सर्कमस्टेंसेस में, तो कंडीशंस के लिए हम नॉर्मली यूज करते हैं under, under such conditions, under these conditions, under these terms. तो कंडीशंस के लिए हम यूज करते हैं अंडर। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा under. Under such conditions it is only those with big cities networks who have access to these better jobs and those who do not must go to smaller towns. ऐसे ये सेंटेंस बन जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं।
Such thoughts are reflected in disharmonious relationships, in failures to achieve one's potential, the, the converse may be true. इस तरह के थॉट्स, सच थॉट्स, इस तरह के थॉट्स आर रिफ्लेक्टेड, इस तरह के थॉट्स रिफ्लेक्ट होते हैं कहां पर? In disharmonious relationships, disharmonious relationships में जो रिलेशनशिप सही नहीं चल रहे हैं, डिसहारमोनियस रिलेशनशिप्स जो हैं उनमें इस तरह के थॉट्स रिफ्लेक्ट होते हैं। In failure to achieve one's potential और the converse may be true. ठीक है, तो यहां पर हम क्या बोल सकते हैं? इन फेलियर दो से नहीं बनेगा, बट से नहीं बनेगा, बिसाइड्स। यहां पर एक्चुअली दो चीजें बोल रहे हैं हम, such thoughts are reflected in disharmonious relationships, in failure. यहां पर एक्चुअली दो बोल रहे हैं हम, दो सेंटेंस बोल रहे हैं कि इस तरह के थॉट्स एक तो डिसहारमोनियस रिलेशनशिप्स में रिफ्लेक्ट होते हैं <coughs> और जब हम किसी चीज को in failure to achieve one's potential, जब हम अपना पोटेंशियल को अचीव नहीं कर पाते हैं तो इस तरह के थॉट्स रिफ्लेक्टेड होते हैं। दो चीजें हम बोल रहे हैं इसलिए इसको हम एंड से जोड़ सकते हैं। देखिए एंड से जोड़ के देखते हैं इसको। Such thoughts are reflected in disharmonious relationships and in failure to achieve one's potential और the converse may be true, और इसका उल्टा भी सही हो सकता है। तो दो इक्वल सेंटेंस है इसलिए इसको हम एंड से जोड़ सकते हैं। तो यहां पर सही आंसर होगा आपका एंड। देखिए ये दूसरे टाइप के क्वेश्चन है और इसको भी हम देखते हैं। She was late, I was delayed. She was late, I was delayed. वह लेट थी, लेट थी मतलब वो जानबूझ के लेट थी। शी वॉज लेट मतलब ऑफिस में लेट थी। I was delayed मतलब मुझे किसी कारणवश डिले हो गया, मतलब मैं डिले हो गया मतलब कोई कारण था उसका, इसलिए I was delayed. तो दोनों ये ऑलमोस्ट एक ही चीज है, एक ही, एक ही सेंटेंस है, I was late. तो यहाँ पर चूंकि दोनों सेंटेंसेस में एक ही ओपिनियन को हम रख रहे हैं, एक ही थॉट को हम प्रोसेस कर रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पर हम सिमिलरली लगा सकते हैं। She was late, similarly I was delayed, ऐसे बोल सकते हैं। और ऐसे भी बोल सकते हैं इसको, she was late, I similarly was delayed. ठीक है, तो बीच में आप सिमिलरली लगा देंगे तो ये दोनों सेंटेंस यहाँ से ये हट जाएगा, ये जो फुल स्टॉप है हट जाएगा, दोनों सेंटेंस एक बन जाएंगे और सेंटेंस कनेक्ट हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ पर सिमिलरली आपका सही आंसर होगा, आपका आंसर होगा सेकंड। केवल सिमिलरली इसमें आएगा, बाय चांस नहीं आएगा। She was late, by chance I was late, ऐसे नहीं बनेगा ये सेंटेंस। अब अब ऑल भी नहीं आएगा इसमें, इसमें केवल सेकंड ही आएगा। तो सेकंड किस में है? सेकंड में है, तो इसलिए सेकंड ही इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन 10 देखते हैं। Ali worked hard, Karan hardly did any work at all. इन दोनों सेंटेंसेस में हम कॉन्ट्रास्ट दिखा रहे हैं कि अली ने कड़ी मेहनत की लेकिन करण ने कुछ भी नहीं किया। Karan hardly did any work at all, दोनों में कॉन्ट्रास्ट दिखा रहे हैं। तो कॉन्ट्रास्ट के लिए ऑन द अदर हैंड हम लगा सकते हैं।
कॉन्ट्रास्ट के लिए हम ऑन द अदर हैंड लगा सकते हैं और इन कॉन्ट्रास्ट भी लगा सकते हैं, यानी सेकंड और थर्ड दोनों ही इसमें सही होंगे। तो इसका आंसर होगा फिफ्थ। अब देखिए इसको जोड़ते हैं हम। Ali worked hard, on the other hand Karan hardly did any work. On the other hand से हम कॉन्ट्रास्ट दिखा रहे हैं। पहले सेंटेंस का कॉन्ट्रास्ट हम दूसरे सेंटेंस से दिखा रहे हैं, किसके through? On the other hand के थ्रू। तो ऑन द अदर हैंड से ये सेंटेंस जुड़ जाएगा। दूसरा देखते हैं, Ali worked hard, in contrast Karan hardly did any work at all. तो दोनों ही सही हैं, सेकंड और थर्ड दोनों ही सही हैं और यहां पर आंसर होगा आपका फिफ्थ, क्योंकि सेकंड और थर्ड दोनों ही ऑप्शन यहां पर एप्लीकेबल हैं। He passed his exam, he he had some good news to tell his parents. उसने उस एग्जाम को पास किया और उस और उसके पास एक अच्छी न्यूज थी अपने पेरेंट्स को देने के लिए। हेंस से हम कंक्लूजन निकालते हैं। जैसे हम कोई चीज बोल रहे हैं और उसको जब हम समराइज करते हैं, उसका कंक्लूजन निकालते हैं, तो उस, उस समय हम हेंस लगाते हैं। तो कंक्लूजन तो यहां पर निकाला नहीं जा रहा है, तो इसलिए हेंस नहीं आएगा, यहां पर कॉन्सिक्वेंटली आ सकता है। कॉन्सिक्वेंटली का मतलब होता है परिणाम स्वरूप, इसके परिणाम स्वरूप। He passed his exam, he passed his exam, उसने अपना एग्जाम पास किया कॉन्सिक्वेंटली, और इसके परिणाम स्वरूप, इसका परिणाम क्या हुआ कि उसके पास एक न्यूज थी अपने पेरेंट्स को बताने के लिए, तो कॉन्सिक्वेंटली इसमें आ सकता है। हेंस नहीं आ सकता, बिकॉज भी नहीं आ सकता, क्योंकि ऐसे तो बोल नहीं सकते हम कि because he had some good news to tell his parents he passed his exam, ऐसे नहीं बोल सकते। He passed his exam because he had some good news, नहीं, इससे भी नहीं बनेगा। बिकॉज से आप सेंटेंस को बना के देखिए, यहां पर आप लगा के देखिए, बिल्कुल गलत सेंस इसका निकलेगा। हेंस से हम कंक्लूजन निकालते हैं, तो कंसीक्वेंटली यानी सेकंड इसमें सही है, तो आंसर होगा आपका फिफ्थ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। Six is more than five, five is less than six. यहां पर भी हम कॉन्ट्रास्ट बता रहे हैं कि six is more than five, छह जो है वो पांच से बड़ा होता है और पांच जो है वो छह से छोटा होता है। दोनों सेंटेंस क्लोजली कनेक्टेड हैं, दोनों सेंटेंस क्लोजली कनेक्टेड हैं, इसलिए इनको सेमीकोलन से जोड़ा गया है। तो यहां पर हम इनको आ, किससे जोड़ सकते हैं? कन्वर्सली से जोड़ सकते हैं। यहां पर हम six is more than five, conversely five is less than six. Despite से नहीं जोड़ेगा क्योंकि डिस्पाइट का मतलब होता है इसके बावजूद, हैंस फोर्थ का मतलब होता है अब के बाद, आज से, ठीक है, अब के बाद से या आइंदा से, ठीक है। तो कन्वर्सली इसमें सही आंसर आपका है, इसका आंसर होगा आपका फोर्थ।
Six is more than five, conversely five is less than six. He lacks self confidence, he is unlikely to be successful. देखिए यहां पर हम क्या बता रहे हैं, यहां पर एक एक्शन बता रहे हैं और यहां पर उस एक्शन का रिजल्ट बता रहे हैं, ठीक है। और रिजल्ट की इंग्लिश क्या है? रिजल्ट की इंग्लिश है कॉन्सिक्वेंस। तो एज ए कॉन्सिक्वेंस यहां पर आपका लग सकता है। देखो, ही लैक्स सेल्फ कॉन्फिडेंस, उसमें सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी है और इसके परिणाम स्वरूप he is unlikely to be successful, और इसीलिए वो उसके सक्सेसफुल होने की संभावना बहुत कम है। तो यहां पर हम एक्शन बता रहे हैं, यहां पर परिणाम बता रहे हैं, और परिणाम को हम क्या बोलते हैं? कॉन्सिक्वेंस हम परिणाम को बोलते हैं। तो फर्स्ट यहां पर सही आंसर होगा। नॉनदलेस का मतलब होता है फिर भी, हाउएवर का मतलब होता है फिर भी, तो ये दोनों नहीं आएंगे। फर्स्ट इसमें आपका सही आंसर होगा। फर्स्ट दिया है सेकंड में, तो सेकंड इसका आंसर होगा। तो इस तरीके से इस वीडियो क्लास में मैंने तेरह सेंटेंस समझाए हैं और ये बेसिक, ये बिल्कुल बेसिक सेंटेंसेस हैं और आपके ibps clerk में और po में और दूसरे Banking Exams में ये पूछे जा सकते हैं। यदि आपको थोड़ा सा भी समझ में आया है, कुछ पार्ट भी आपको समझ में आया है, तो आप समझ सकते हैं कि sentence connector आपको आसानी से समझ में आ जाएंगे, क्योंकि ये बेसिक sentence connector हैं और शुरुआत में काफ़ी स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आती है, ये चीज़ें समझ में नहीं आती, थोड़ी सी एडवांस लेवल की चीज़ें होती हैं। लेकिन मैं और भी sentence connector के वीडियो क्लासेस अपलोड करूंगा, एडवांस लेवल के भी अपलोड करूंगा जो मेंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो उनकी मदद से आपको ये sentence connector धीमे धीमे समझ में आने लगेंगे। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। कोई भी फीडबैक आप देना चाहते हैं तो इस ईमेल आईडी पर आप दे सकते हैं। Thank you.